सबसे पहले तो आप रिजल्ट देखिए, एक हफ्ते में ही आपकी स्किन को टोटल चेंज कर देगी। चाहे से आपको कोई भी समस्या है, पिगमेंटेशन की है, ओपन पोर्स की है, या फिर आपके चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ना स्टार्ट हो चुकी हैं, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी इसमें होगी, हर तरह की स्किन प्रॉब्लम से फाइट करने की क्षमता इसमें है। किस तरह से हमें इसे तैयार करना है, लगाना कैसे है, दो तीन तरीके मैं आपको बता दूंगी, तो आगे आपके साथ शेयर कर ही रही हूँ। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि किस तरह से हम इसे तैयार करेंगे। इसको तैयार करने के लिए हमें चाहिए चावल। अगर आपसे पॉसिबल होता है तो ऑर्गेनिक चावल लीजिएगा, मेरे हाथ में ये ऑर्गेनिक है, घर पे उगाए हुए। एंड अगर आपके पास ऐसे नहीं भी है कोई दिक्कत नहीं है, जो आप खाने में इस्तेमाल करते हैं वो आप चावल ले सकते हैं। अब मैंने ले लिया है एक बर्तन और एक बर्तन में एक गिलास ये पानी का मैंने डाल लिया। अब ये जो चावल हमने लिए हैं इसमें से दो चम्मच चावल के हम इसमें ऐड करेंगे। देखिए पहले मैं आपको बता दूं कि चावल जो है ना, vitamin A, C, E, D, calcium, magnesium, starch and antioxidant से भरपूर है। मतलब कि आपकी स्किन को यंग और टाइट बनाए रखता है, ये आपकी स्किन को स्मूथ बना देता है, ब्राइट और लाइट बनाने में सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट यही है। अब देखिए दूसरा जो इंग्रेडिएंट मैंने लिया है वो है पटैटो, कच्चा आलू, और लगभग आधा जैसा आलू आपके लिए काफ़ी रहेगा। इसे मैंने कट कर लिया है छोटे छोटे पीसेस में। आपको बता दूं कि पोटैटो जो है ना, vitamin B, C, iron, calcium, potassium, fibre, copper, zinc, मतलब भरपूर मात्रा में ये चीज़ें इसमें पाई जाती हैं। पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाई जाने की वजह से ये आपके फेस पे कोई भी अगर डार्क स्पॉट है ना, उसको लाइटन करने के लिए बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट है। तो इसे भी मैंने साथ ही साथ यहाँ पे जहाँ पे चावल डाले थे ले लिया है। अब आपको क्या करना है, इसे चढ़ा देना है गैस पे। पहले मैंने बॉईल आने देना है ना, एक तो आप थोड़ा हाई फ्लेम पे भी बॉईल आने दीजिए, फिर इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे कर दीजिए। एंड अब आप टेंशन मत लीजिए, इसे पकने दीजिए, अच्छी तरह से पकने दीजिए, ताकि सारे जो ये चीज़ें हमने दोनों चीज़ें ऐड की है ना, तो इसके जो भी न्यूट्रिएंट्स है ना वो अच्छी तरह से ये इस पानी में रिलीज़ करें। एंड देखिए आपको बीच बीच में से घुमाते भी चलना है, नहीं तो ये जो चावल है ना नीचे लग सकते हैं। तो ये देखिए अभी हमारे जो चावल है ना अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। लो फ्लेम पे रखोगे ना तो ये बाहर निकलने के खतरा बिल्कुल नहीं रहेगा, आप छोड़ के मतलब इधर उधर अपना काम भी कर सकते हो, बीच बीच में हिलाते चलिएगा। अभी मैंने चेक किया तो चावल अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं एंड आलू भी बहुत ही बढ़िया तरीके से कुक हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, हम गैस को कर देंगे बंद, थोड़ा सा इसको ठंडा होने देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्च भरपूर मात्रा में चावल में होता है, तो ये जो आप चावल का पानी है ना, थोड़ा सा अगर आप निकाल करके रखना चाहें, सीरम की तरह यूज़ करना चाहें डेली, तो आप इसे निकाल करके रख सकते हैं। पोटैटो और चावल दोनों के गुण आपको मिल जाएंगे। एंड डेली आप ये काम करोगे तो आपकी स्किन जो है ना एकदम मतलब बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी एंड कोई भी डार्क स्पॉट होगा वो भी धीरे धीरे से कम हो जाएगा। अब मैंने क्या किया कि सारी चीज़ें जैसे थी वैसे ही पानी सहित जो भी था इसको मिक्सर जार में अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया। मतलब एक अच्छा स्मूथ जैसा पेस्ट आपका बन जाना चाहिए, क्योंकि हम क्रीम बना रहे हैं। अगर आपने सीरम बनाना है तो मैंने आपको ऑप्शन बता दिया कि थोड़ा आप निकाल लेना एंड उसे फिर किस तरह से सीरम बनाते हैं अगर आपको जानना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मैं अक्सर बना करके रखती हूँ एंड आप पूछते भी हो कि मेरी यंग टाइट स्किन का क्या राज है, तो इस तरह के नुस्खे यही है राज। अच्छा, अब ये मैंने लिया है कॉर्न स्टार्च। जी हाँ, स्टार्च जो कि हम कई बारी अगर सब्जी को गाढ़ा करना होता है ना वहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। एंड ये जो कॉर्न स्टार्च होता है ना गुणों से भरपूर होता है। ये आपकी स्किन से ना इम्प्योरिटीज़ को जो आपके पोर्स के अंदर चली जाती है, जैसे डर्ट, डस्ट, ऑयल, इन सबको खींच के बाहर निकालता है, आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है और इन सारी चीज़ों को रिमूव कर देता है। ये आपकी स्किन से डेड स्किन को रिमूव करने का भी काम करता है। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच ले लिए कॉर्न स्टार्च के। अभी इसी मिक्सर जार में इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मिक्सर जार में ना बहुत ही अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाती हैं चीज़ें। दो चम्मच मैंने कच्चे दूध के लिए है। ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है डालिए, नहीं डालना है आप स्किप भी कर सकते हैं। एक बार फिर से घुमा दिया और ये देखिए मतलब सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी तरह से ब्लेंड हो गई, मिक्स हो गई, इसलिए मैंने इकट्ठा यहाँ पे डाल दिया। आप ये काम मतलब इस तरह से जो हमने अभी चावल और आलू की क्रीम बनाई थी ना, तो उसको कटोरी में लेकर के वहाँ पर भी अगर आप कॉर्न स्टार्च डालते हो तो भी वो मिक्स हो जाता है। लेकिन मिक्सर जार में बहुत ही अच्छी तरह से चीज़ें ब्लेंड हो जाती हैं, इसलिए मैंने ये किया। बाकी आपकी जैसे इच्छा हो वैसे आप कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत ही बढ़िया जैसी स्मूथ जैसी क्रीम हमारे पास बन के रेडी हुई है। तो इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। वैसे तो अभी मिक्स कर करके ये थोड़ा ठंडी हो ही गई है, लेकिन हमारे यहाँ पे ना थोड़ा सर्दियाँ मतलब जैसे ठंड बाहर बारिश होती है ना तो मौसम बिल्कुल ठंडा हो जाता है, तो थोड़ा इसलिए आपको ये नज़र आ रहा है कि गर्म होगा, लेकिन है नहीं। तो अब आपको इस स्टेज पे क्या करना है, इसमें डालने हैं विटामिन ई के कैप्सूल। दो तीन कैप्सूल आप इसमें ऐड कर लीजिएगा। ब्यूटी विटामिन के नाम से ही विटामिन ई जो है, ये जो कैप्सूल है ये जाने जाते हैं। नियर बाई मेडिकल स्टोर में आपको कहीं पर भी आपने बस यही बोलना है कि हमें विटामिन ई के कैप्सूल चाहिए, तो वो आपको पकड़ा देंगे। पचास रुपये में I think पता नहीं दस पंद्रह इस तरह से कैप्सूल मिल जाते हैं, आप पता कर लेना, लिखा होता है इसके ऊपर भी रेट। तो आप रख लीजिए घर पे, बहुत काम की चीज़ है, स्किन के लिए, बालों के लिए बहुत बेहतरीन ये चीज़ है। मैं आपकी आपको मतलब बहुत सारी रेमेडीज़ में इसे यूज़ करना बता चुकी हूँ। तो इस तरीके से अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए एक बार। अब इसमें देखिए आप एक और चीज़ ऐड कर सकते हैं जो कि है विटामिन सी, क्योंकि विटामिन सी एक तो एंटी एजिंग का काम करती है, प्लस हमारी स्किन को यंग और टाइट बनाए रखती है। अच्छा, यहाँ पर अगर आपको क्रीम थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि भाई बिल्कुल जैसे मार्केट में मिलती है ना क्रीम, एकदम क्रीमी जैसा टेक्सचर चाहिए, तो आप थोड़ा सा और कॉर्न स्टार्च इसमें डाल सकते हैं अगर थोड़ी सी आपकी क्रीम मतलब रनी जैसी है। तो एक स्मूथ जैसा पेस्ट बनाना है जैसे कि हमारी क्रीम होती है, तो उस तरह से। तो अच्छा, यहाँ पर विटामिन सी के लिए मैंने लेमन का इस्तेमाल किया है। जिन लोगों को लेमन सूट नहीं होता है, वैसे तो ये क्योंकि बहुत ही कम क्वांटिटी में है, एक चम्मच हमने इसमें लेमन जूस ऐड करना है, और जब आप लेमन जूस को किसी भी चीज़ के साथ मिक्स कर देते हो ना तो फिर वो कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं करता है। लेकिन फिर भी अगर किसी को एलर्जी हो, आपकी स्किन को सूट नहीं करता हो, कोई भी चीज़ ऐसी जो आपको सूट नहीं करती है ना, वो आपको कभी भी स्किन पे नहीं लगानी चाहिए, नहीं तो फ़ायदे की जरा फिर जगह फिर नुकसान भी हो जाता है। इसलिए इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें। तो लेमन की जगह आप ऑरेंज जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी आपको मिल जाएगा, चाहे ऑनलाइन परचेज़ कर लीजिए, मार्केट में भी शायद मिल ही जाता है, तो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, क्योंकि विटामिन सी भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छी तरह से ब्लेंड कर लीजिए और आपकी क्रीम बन के रेडी हो चुकी है। इसे आप किसी भी कंटेनर में रख सकते हैं, स्टोर करके फ्रिज में ही रखिएगा, बाहर आपको इसे बिल्कुल भी स्टोर नहीं करना है। हफ्ते के लिए ही इसे आपने स्टोर करना है, बहुत ज़्यादा दिनों तक बना करके नहीं रखना है। अब देखिए क्या किया मैंने, मैंने जो दूध लिया था ना, दो चम्मच डाले थे, वहीं से थोड़ा सा लेकर के अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। मैं आपके साथ बहुत बार शेयर भी किया है कि मिल्क को ही एज अ क्लींजर इस्तेमाल करती हूँ। जब आप रात को अपना फेस साफ़ करते हो ना, तो बस इसी से कर लिया कीजिए, आपको एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं रह जाती है। ये आपकी स्किन को बिल्कुल एकदम यंग बनाया दे, बना देता है। तो जो हमने अभी क्रीम तैयार की है, तो बस थोड़े से अमाउंट में आप लीजिए। अगर थोड़े से अमाउंट में आप ले रहे हो तो ये अच्छे से आपकी स्किन में ऑब्जॉर्व हो जाती है। रात को सोने से पहले आपको इसे लगाना है, अच्छे से पहले चेहरे को क्लीन करना है, कोई भी चीज़ गंदे फेस पे नहीं लगानी है। फिर अगर थोड़े अमाउंट में ली है तो आप इसे जैसे ही मसाज करोगे तो आपकी स्किन में अब्जॉर्व हो जाती है, तो आप इसे ऐसे ही छोड़ करके सो सकते हो। लेकिन अगर आपको लगे ऐसे कि नहीं भाई थोड़ा चिप चिप जैसा महसूस हो, तो आप लगभग पंद्रह कर पंद्रह बीस मिनट के बाद अपना चेहरा ठंडे पानी से धो सकते हैं। अब बताती हूँ दूसरा तरीका, जो हमने ये क्रीम बनाई ना, तो इसको अच्छे से अपने फेस पे आप फेस पैक की तरह लगा लीजिए। बेटर रहेगा कि आप ब्रश की हेल्प से लगाइए, क्योंकि स्टार्च भरपूर मात्रा में है, आलू में भी प्लस आपका चावल है उसमें भी, तो थोड़ा चिप चिप जैसी लगती है ये लगाने में, तो ब्रश की हेल्प से लगाओगे तो ईजिली लग जाएगी। पंद्रह बीस मिनट के बाद अपने चेहरे को ठंडे पानी से धो लीजिए एंड आप रिजल्ट, मतलब अनबिलीवेबल रिजल्ट इसके आपको देखने को मिलते हैं। इंस्टेंटली आपको फील होगा कि आपकी स्किन एकदम स्मूथ हो चुकी है। अच्छा, जब भी आप कुछ भी इस तरह से अप्लाई करते हो या अपने फेस को ऐसे भी अगर फेस वॉश की मदद से ही वॉश करते हो ना, तो स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो कोई भी सीरम ले लीजिए या फिर फेस ऑयल ले लीजिए, चेहरे को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कीजिए और सो जाइए। डेली आपको ये काम हफ्ते भर के लिए करना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।